नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आपका अपने चैनल स्पीक इंग्लिश 99 में। आज मैं बहुत ही इम्पोर्टेंट चैप्टर आपके लिए लेकर आया हूँ, जो अक्सर एक competative exams में या फिर UP board हो या फिर कोई भी बोर्ड हो, आ, पूरे इंडिया का कोई भी बोर्ड हो, सब में ये नरेशन आता है। नरेशन का मतलब होता है डायरेक्ट और Indirect, यानी डायरेक्ट से हम Indirect में कैसे बदलते हैं। तो आज हम पूरा सीखने वाले हैं। वीडियो थोड़ी लंबी हो सकती है, तो शुरू से अंत तक यदि आप देखते हैं तो आपको नरेशन पूरी तरीके समझ में आ जाएगा। तो सबसे पहले हम यहाँ पर सीखते हैं कि नरेशन, आ, जो है इसमें जो है डायरेक्ट और Indirect किसे कहते हैं, डायरेक्ट स्पीच क्या होता है और Indirect speech क्या होता है। स्पीच वही होता है जिसको, जिस चीज़ को हम बोल देते हैं वही स्पीच हो जाता है। तो यहाँ पर दो प्रकार के स्पीच होते हैं, एक डायरेक्ट स्पीच और एक Indirect speech. मतलब डायरेक्ट का मतलब जो बात आप डायरेक्ट कह रहे हैं वो डायरेक्ट स्पीच होगा, और जो Indirect है मतलब आपने कुछ कहा और आपकी बात को कोई और किसी से कहा है तो वो Indirect होता है। तो चलते हैं यहाँ पर मैं आपको जो है इम्पोर्टेंट जितने भी यहाँ पर रूल्स होंगे वो मैं बताता चलूँगा और आप उनको जो है नोट करते चलेंगे। तो यहाँ पर सबसे पहले लिखा गया है, अ, यहाँ पर देखिए, अ, जब कोई व्यक्ति किसी वक्ता के कहे हुए कथन को बिना किसी परिवर्तन के अभिव्यक्त कर दे तो वह डायरेक्ट स्पीच कहलाता है। यानी अगर किसी ने कोई बात कही और उसी बात को आप किसी और से कह रहे हैं, यदि उसके ही शब्दों में कहेंगे तो वो डायरेक्ट स्पीच होगा, यदि अपने शब्दों में कुछ बनाकर कहेंगे तो Indirect होगा। यहाँ पर जैसे देखिए, यहाँ पर जो है जैसे Ram says I work hard, यहाँ पर ये, अ, जो है डायरेक्ट है, डायरेक्ट स्पीच है, क्योंकि राम सेज, राम कहता है I work hard कि मैं, अ, कठिन परिश्रम करता हूँ। तो यहाँ पर जो है दो पार्ट होते हैं इसके, राम सेज इसे हम कहते हैं रिपोर्टिंग वर्ब, इसे हम रिपोर्टिंग वर्ब कहते हैं, और I work hard ये रिपोर्टेड स्पीच है। रिपोर्टिंग वर्ब मतलब कर्ता ने जो चीज़ कही, आ, मतलब बोला, तो वो रिपोर्टिंग वर्ब, और क्या चीज़ बताई वो रिपोर्टेड स्पीच हो जाता है। तो ये याद रखिएगा कि रिपोर्टिंग वर्ब ये है और, रिपोर्टेड स्पीच ये है, ठीक है। अब देखते हैं Indirect speech.
यहाँ पर देखिए लिखा है इनडायरेक्ट स्पीच। जब कोई व्यक्ति किसी वक्ता के कथन को अपने शब्दों में कुछ ज़रूरी परिवर्तन कर प्रस्तुत करे तो वह इनडायरेक्ट स्पीच कहलाता है। मतलब यदि आपसे किसी ने कोई बात कही और आप उसकी बात को वैसे ही ना बताकर अपने शब्दों में कुछ आ, मिलाकर बोलते हैं तो वो इनडायरेक्ट होता है। जैसे यहाँ पर देखिए, Ram says that he works hard. अब यहाँ पर राम ने जो कहा था उसमें जो है अपनी तरफ से जोड़ा, राम सेज, राम कहता है दैट, दैट भी जोड़ा यहाँ पर, और यहाँ पर प्रोनाउन का परिवर्तन किया। प्रोनाउन क्या था, यहाँ पर आई था, यहाँ पर देखिए यहाँ पर पहले आई था और यहाँ पर अब ही हो गया, क्योंकि अब मैं जो है अपने शब्दों मतलब अपने शब्दों में बता रहा हूँ, मैं उसके शब्दों में नहीं बताऊँगा, तो ये इनडायरेक्ट है। तो डायरेक्ट का मतलब कोई बात डायरेक्ट है, जैसे किसी ने बात कही और आपने वैसे उसी उसी की बात को वैसे ही बता दिया तो डायरेक्ट हो गया। अगर वैसे ना बताकर अपने शब्दों में कुछ मिलाकर कहें तो वो इनडायरेक्ट हो गया। तो ठीक है, इतना समझ में आपको आ गया होगा। अब आगे चलते हैं। यहाँ पर दिया है असर्टिव, असर्टिव सेंटेंसेस, कथनात्मक वाक्य। असर्टिव सेंटेंस में कैसे डायरेक्ट से इनडायरेक्ट में बदला जाता है, इसके नियम पहले सीखते हैं। तो अब यहाँ पर देखिए, असर्टिव सेंटेंस को डायरेक्ट से इनडायरेक्ट में बदलने के लिए क्या-क्या चीज़ें करना पड़ता है। असर्टिव सेंटेंस में अगर इंट्रोगेटिव है या इम्परेटिव है, एक्सक्लेमेटरी है, तो उसमें अलग नियम लगेंगे। यहाँ पर असर्टिव के लिए केवल ये नियम जो है यहाँ पर दिए गए हैं। जैसे यहाँ पर दिया गया है कॉमा एवं इन्वर्टेड कॉमास को हटाएँ और कंजक्शन दैट का प्रयोग करें। तो ये नियम आप लिख लीजिए कि क्या-क्या चीज़ें असर्टिव सेंटेंस को, को चेंज करने के लिए क्या-क्या नियम हमें ध्यान में रखना है। तो सबसे पहला नियम है कॉमा एवं इन्वर्टेड कॉमा, कॉमा एवं इन्वर्टेड कॉमा को हटाएँ और कंजक्शन दैट का प्रयोग करें, ये नियम हो गया। दूसरा नियम है प्रोनाउन नीचे दिए गए नियमानुसार परिवर्तित करें। यहाँ नीचे नियम दिया गया है, ये याद करने का नियम है, बहुत अच्छा नियम है। नियम है son, S O N, son, S के नीचे एक लिखा है और ओ के नीचे दो लिखा है और यहाँ एन के नीचे थ्री लिखा है। इसका मतलब यदि आपने पढ़ा होगा तो यहाँ पर जैसे कि दिया गया है फर्स्ट पर्सन और यहाँ दिया है सेकंड पर्सन और ये थर्ड पर्सन।
तो अब ये फर्स्ट पर्सन का मतलब है एक और सेकंड पर्सन का मतलब है दो और थर्ड पर्सन का मतलब है तीन। तो यहाँ इसी से याद करना है कि फर्स्ट पर्सन में कौन आता है, आई और वी आता है। ये ध्यान में रखना है क्योंकि यदि ये आपको नहीं पता होगा तो आप डायरेक्ट से Indirect नहीं बदल सकते। तो फर्स्ट पर्सन में आते हैं आई और वी, और उसके बाद सेकेंड पर्सन में आता है यू, और थर्ड पर्सन में आता है ही, सी, इट, दे या फिर किसी का नाम, वो सब थर्ड पर्सन होते हैं। तो यहाँ पर फार्मूला दिया गया है एस ओ एन, यहाँ पर एक यस के नीचे एक है, इसका मतलब ये है कि फर्स्ट पर्सन सब्जेक्ट के अनुसार बदला जाएगा। यस का मतलब यहाँ पर जो है वो है सब्जेक्ट, सब्जेक्ट होता है यस का मतलब। तो फर्स्ट पर्सन में आई और वी आते हैं, इनका इसका मतलब है कि आई और वी जो है सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग बदले जाएंगे। उसके बाद दिया है दो, दो के ऊपर लिखा है ओ, इसका मतलब है कि दो का मतलब होता है यू यानी सेकेंड पर्सन। तो सेकेंड पर्सन ऑब्जेक्ट के अनुसार बदला जाएगा। अभी आगे आपको समझ में आएगा। उसके बाद है तीन लिखा है, वही यन के नीचे। यन का मतलब होता है नो चेंज, यन का मतलब नो चेंज, मतलब थर्ड पर्सन का कोई चेंज ही नहीं होगा। जैसे थर्ड पर्सन में यहाँ देखिए ही, सी, इट, दे या किसी का नाम आता है तो इनका चेंज ही नहीं होगा, ये जैसे हैं वैसे ही लिख देंगे। अब यहाँ पर देखिए एग्जाम्पल दिया गया है, he says I work hard, मैं कठिन परिश्रम करता हूँ, वह कहता है। तो यहाँ पर देखिए he says, इसमें कोई चेंज नहीं करना है। और यहाँ पर देखिए फर्स्ट पर्सन कौन है, आई, आई जो है यहाँ फर्स्ट पर्सन है और इसको बताया गया था कि फर्स्ट पर्सन किसके अनुसार बदलेगा, तो ये यस के अनुसार, यस मीन्स जो है सब्जेक्ट के अनुसार यानी कर्ता के अनुसार। तो यहाँ कर्ता कौन है, आई के लिए हम इस ही के पास जाएंगे, आई के लिए ही के पास जाएंगे और ही जो होगा वही जो है हम आई को उसी के अनुसार बदलेंगे। यदि ही के पास गए, यदि ही जो है थर्ड पर्सन है तो हम आई की जगह ही ही लिख देंगे। जैसे यहाँ पर देखिए ही जो है सब्जेक्ट है और आई जो है यहाँ पर वो फर्स्ट पर्सन है, ये फर्स्ट पर्सन है। तो यहाँ ये फर्स्ट पर्सन है, ये इसके पास जाएगा, सब्जेक्ट के पास गया, अकॉर्डिंग टू सब्जेक्ट ये बदला गया। तो ये यहाँ पर जब गया तो इसको हम जब बनाए तो ये इस प्रकार से बना, ही लिखा, उसके बाद सेज लिखा और फिर दैट कंजक्शन जोड़ा और फिर आई को ही बना दिया, क्योंकि आई और we subject के पास जाएंगे तो ये सब्जेक्ट के पास गया तो सब्जेक्ट हमारा ही था तो हम यहाँ पर ही ही लिख दिए। और उसके बाद ही के साथ क्रिया में एस लगता है तो एस भी लगा दिए। ये याद रखना है कि जब पर्सन चेंज हो जाता है तो क्रिया भी जो है पर्सन के अकॉर्डिंग ही लगेगी। तो वर्क्स हो गया, यहाँ पर यस भी जोड़ा गया। तो आशा करते हैं आपको ये समझ में आ रहा है। तो ये सन फार्मूला याद रखिएगा आप जो है। अब आगे चलते हैं। आगे यहाँ पर दिया गया है हाँ यू के बारे में, यानी सेकेंड पर्सन के बारे में। जैसे ही से he says to me you work hard. यहाँ पर अब आई नहीं है, यहाँ पर यू आ गया है। तो यू किसके पास जाएगा? You subject के पास नहीं जाएगा, इसके पास ये नहीं जाएगा। यू जो है सेकंड पर्सन है तो ये ऑब्जेक्ट के पास जाएगा। किसके पास? ऑब्जेक्ट के पास। ऑब्जेक्ट यहाँ पर क्या है? मी है, तो मी का ही यहाँ पर सब्जेक्टिव रूप लिखा जाएगा। तो ये मी के पास जाएगा यू। और आई, अगर आई और वी होता तो सब्जेक्ट के पास जाता ही और बन जाता ही, लेकिन यहाँ पर यू है, ये सेकंड पर्सन है, ये किसके पास जाएगा? ये सब्जेक्ट के पास नहीं जाएगा, ये ऑब्जेक्ट के पास जाएगा। तो इस प्रकार से यहाँ पर मी का सब्जेक्टिव क्या होता है? आई होता है और उसका माई होता है और इसी का ऑब्जेक्टिव होता है मी, इसी का ऑब्जेक्टिव मी होता है। तो यहाँ पर मी है और हमें सब्जेक्टिव केस लाना है तो मी को आई में बदलेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर हो जाएगा, जैसे यहाँ दिया गया है ही टेल्स मी दैट. यहाँ पर आप देखिए अगर सेज होता तो यहाँ पर नहीं बदला जाता, यहाँ पर सेज टू है, सेज टू बदला जाता है, सेज नहीं बदला जाता। तो सेज टू को टेल्स में बदल दिए, तो ही टेल्स मी दैट, उसके बाद लगाए फिर आई हो गया। मैंने कहा ना मी था तो हम सब्जेक्टिव केस लिखेंगे तो हो जाएगा आई। तो he tells me that I work hard, इस प्रकार से हो गया। अब देखते हैं आगे, आगे हमारा है तीसरा, he says to me she work hard, ये वाला है। तो ये वाला है, यहाँ पर सी प्रोनाउन है, सी प्रोनाउन है और सी जो है हमारा थर्ड पर्सन है, ये थर्ड पर्सन है और थर्ड पर्सन के थर्ड पर्सन क्या होता है, चेंज नहीं होता। जैसे कि यहाँ पर कैसे था, यस और यहाँ पर सॉरी, यहाँ पर यस ओ और एन था और लिखा था एक दो और तीन। यहाँ पर तीन का मतलब है थर्ड पर्सन, थर्ड पर्सन और एन का मतलब है नो चेंज, यानी थर्ड पर्सन का चेंज नहीं होता। तो सी हमारा थर्ड पर्सन है इसलिए इसका चेंज नहीं होगा, वैसे का वैसे लिख देंगे। यहाँ लिखा है नो चेंज। जैसे he tells me that she works hard, तो ये इसका वैसे को वैसे ही रहेगा, थर्ड पर्सन का कोई चेंज नहीं होता। तो अब, अब आगे देखते हैं आगे क्या नियम हो सकते हैं। आगे जो ज़रूरी नियम है वो आप नोट करते जाइएगा। जैसे कि यहाँ पर दिया है तीसरा नियम क्या है कि रिपोर्टिंग वर्ब में चेंज, रिपोर्टिंग वर्ब में चेंज, यानी जो पहला, अ, दो भाग होते हैं, जो पहला भाग है वो रिपोर्टिंग वर्ब, जो दूसरा है जो इन्वर्टेड कामा के अंदर आता है वो रिपोर्टेड स्पीच होता है। तो हम रिपोर्टिंग वर्ब में जो चेंज है उसको यहाँ पर, अ, बता रहे हैं, तो इसको आप नोट करिएगा। इसी से जो है बहुत ये बढ़िया सा नियम है, इसको याद रखिएगा। जैसे कि यहाँ दिया है सेज और सेड को इनडायरेक्ट स्पीच में यथावत रख-, रहने देते हैं, यानी इसको बदलते नहीं। अगर खाली से और सेड मिल जाता है तो उसका कोई चेंज नहीं होगा, लेकिन से टू को टेल बना दें और सेड टू को टोल्ड में बदल, बदल दें। अगर यहाँ पर से टू है, से टू है, ऐसे ये मेरा चल नहीं रहा, ठीक है, से टू है, से टू, तो यहाँ पर टेल्स में बदल देना है ऐसे। अगर मिल जाता है सेज टू, अगर मिल जाता है सेज टू तो हम टेल में हम यस लगा देंगे, टेल में यस लगा देंगे। यहाँ सही से मेरा ये काम नहीं कर रहा है तो ये सही से लिख नहीं पा रहा। तो से सेज और उसके बाद अगर टू आता है तो हम टेल्स में बदल देते हैं, यानी टेल में भी यस लगा देते हैं। तो आशा करते हैं आपको समझ में आ रहा है ये कि अगर खाली से है, से है या खाली सेज है तो वैसे का वैसे रहेगा, अगर उसमें टू लग गया तो वो फिर, अ, बदल जाएगा टेल या टेल्स में। अगर सेज टू है तो टेल्स में और से टू है तो टेल में। और अगर पास्ट में है सेट टू तो उसको हम पास्ट में ही टोल्ड बद-, में बदल देते हैं। तो ऐसा करते हैं आपको ये समझ में आ रहा है। आगे जैसे कि यहाँ पर दिया गया है कि he says to me, he says to me you work hard. अब देखिए, अब इसको आप आसानी से बना लेंगे। सेज टू को हमने कहा था टेल्स में बदलना है, तो टेल्स में बदल दिए और उसके बाद मी लिख दिए और फिर दैट कंजक्शन का यूज़ किए क्योंकि असर्टिव सेंटेंस है, और फिर प्रोनाउन का यूज़ किए। प्रोनाउन कौन था? ये यू था, तो यू को हम मी के अकॉर्डिंग बदल दिए। तो मी का सब्जेक्टिव केस क्या होता है? आई होता है, तो हम आई बना दिए इसको। और उसके बाद जो है वर्क लिखे, फिर हार्ड लिख दिए। तो और हाँ, यहाँ इन्वर्टेड कामा जैसे यहाँ पर लगा है इसमें, तो ये वाला जो इन्वर्टेड कामा है इसको हम आ, हटा देंगे। जब इनडायरेक्ट में बनाएंगे तो इसको हम हटा देते हैं। अब यहाँ नोट करके लिखा है कि टेल और टोल्ड के बाद टू का प्रयोग नहीं किया जाता है, यानी इनके बाद ये नहीं कि टेल्स के बाद टू का प्रयोग करें उसके बाद मी लिखें, ये गलत होगा। टेल या टोल्ड के बाद टू का प्रयोग नहीं किया जाता। दूसरी चीज़, टेल और टोल्ड के बाद ऑब्जेक्ट का प्रयोग करना ज़रूरी होता है। इसी का प्रयोग इसी प्रकार ऑर्डर्ड और रिक्वेस्टेड और फॉरबेड इत्यादि के बाद भी एक ऑब्जेक्ट का प्रयोग होना चाहिए। ठीक है, यदि इनमें बदला गया है, टेल अगर टेल या टोल्ड है तो उसके बाद टू का प्रयोग नहीं होगा और उसके बाद ऑब्जेक्ट जरूरी लिखना होता है। नियम चौथा, ये सब जो है नोट कर, करते जाइएगा। अगर रिपोर्टिंग वर्ब प्रेजेंट अथवा फ्यूचर टेंस में हो तो रिपोर्टेड स्पीच के टेंस में कोई परिवर्तन नहीं होता है। हाँ, यदि रिपोर्टिंग वर्ब यानी दो भाग होते हैं, जो पहला भाग होता है यदि वो प्रेजेंट या फ्यूचर में होता है तो हम रिपोर्टेड स्पीच का कोई टेंस नहीं बदलते। जैसे यहाँ दिया है he says, अब यहाँ सेज ये क्या है, ये प्रेजेंट में है, तो दूसरा चाहे जो सेंटेंस है उसको हम नहीं बदलेंगे। He says I come here, अब यहाँ पर ये सेंटेंस नहीं बदलेगा, लेकिन प्रोनाउन बदलेगा, प्रोनाउन जरूर बदलेगा। तो he says उसके बाद लिखा दैट और फिर ही बदल गया, आई, आई किसके पास गया था, इस ही के पास गया, तो ही मिला तो ही को उठा लाए और यहाँ पर लगा दिए। और कम्स here, अब कम में एस भी लगाया गया क्योंकि प्रोनाउन चेंज हो गया, एक वचन आ गया प्रोनाउन, तो हम यहाँ पर यस का प्रयोग कर दिए। अगला नियम, अगर रिपोर्टिंग वर्ब पास्ट में हो लेकिन reported speech universal truth, idioms है, कोई एडियम्स है, फ्रेज है, हैबिचुअल एक्शन है और हिस्टोरिकल फैक्ट है, तो रिपोर्टेड स्पीच के टेंस में कोई परिवर्तन नहीं किया जाता। जैसे देखिए यहाँ पर he said the sun is a star, अब ये क्या है, ये यूनिवर्सल ट्रुथ है। इसको यूनिवर्सल ट्रुथ का मतलब जिस चीज़ को सब जानते हैं और जो सत्य चीज़ है।
तो वो सत्य चीज़ है और सब जानते हैं, तो फिर उसका चेंज नहीं होगा। अब यहाँ देखिए, पास्ट में होते हुए भी ये प्रेजेंट में ही रहेगा। ही सेड और उसके बाद लिखिए दैट और फिर the sun is a star, सूरज एक स्टार है, तारा है, ये सच बात है। तो हम जो है यूनिवर्सल ट्रूथ होता है तो हम सेंटेंस नहीं बदलते हैं। अगर रिपोर्टिंग वर्ब पास्ट में हो और रिपोर्टेड स्पीच आइडियम फ्रेज इत्यादि नहीं हो तो रिपोर्टेड स्पीच में निम्नलिखित परिवर्तन किए जाते हैं। अगर ये कंडीशन जितनी भी दिए हैं यहाँ पर, ये कंडीशन जितनी भी दिए हैं, अगर इससे अलग है तो फिर हम बदलते हैं और उसके नियम क्या होते हैं बदलने के, वो नीचे देखते हैं। He said I I came here yesterday. अब इसमें बदला जाएगा क्योंकि इसमें कोई यूनिवर्सल ट्रुथ नहीं है, तो इस प्रकार से देखिए बन गया। ही ही सेड दैट, अब प्रोनाउन बदला तो ही हो गया, यहाँ पर ही हो गया, और उसके बाद ये पास्ट इंडेफिनिट में था तो ये पास्ट परफेक्ट में चला गया, और यहाँ पर ही जो है क्रिया का दूसरा रूप हटा करके यहाँ हैड का प्रयोग किया गया और क्रिया का तीसरा रूप लिखा गया come. He had come there, और हाँ हेयर का भी देयर हो जाएगा, हेयर का हो गया देयर द प्रीवियस डे, अब यस्टरडे का हो जाता है द प्रीवियस डे. यही चीज़ें आगे मैं बताने वाला हूँ कि क्या-क्या चीज़ें बदल जाती हैं जब डायरेक्ट से इनडायरेक्ट में बदलते हैं। तो इस प्रकार से टेंस बदल गया। आगे नियम सीखने वाले हैं आप, जो है उनको लिखते जाइएगा, जो चीज़ें मैं बता रहा हूँ उनको सबको नोट कर लीजिए। अब देख लीजिए यहाँ पर दिया है change in tense, change tense कैसे चेंज किए जाएंगे, ठीक है। सिंपल प्रेजेंट में आता है डू या डज या वी वन, ठीक है। इसको बदल देना है तुमको जो है past in sorry simple past या पास्ट इंडेफिनिट टेंस में, यानी Present indefinite tense को पास्ट इंडेफिनिट टेंस में बदल देना है। अगर पास्ट इंडेफिनिट टेंस है तो उसे बदल देना है पास्ट परफेक्ट टेंस में, और पास्ट परफेक्ट टेंस मिल जाता है तो फिर उसका कोई चेंज नहीं, वैसे का वैसे लिख देंगे। और फिर दूसरा दिया है present continuous tense, present continuous tense को हम पास्ट कंटिन्यूअस टेंस में बदल देते हैं। अगर पास्ट कंटिन्यूअस टेंस मिल जाता है, पास्ट कंटिन्यूअस टेंस मिल जाता है ये वाला, तो हम सॉरी पास्ट कंटिन्यूअस टेंस मिल जाता है तो हम पास्ट परफेक्ट कंटिन्यूअस में बदल देते हैं, यानी present continuous tense को पास्ट कंटिन्यूअस में बदल देते हैं। और अगर पास्ट कंटिन्यूअस टेंस मिल जाता है तो ये पास्ट परफेक्ट कंटिन्यूअस में बदल देते हैं। और अगर पास्ट परफेक्ट कंटिन्यूअस टेंस है तो फिर उसका नो चेंज होगा। अब आगे यहाँ पर पास्ट प्रेजेंट परफेक्ट को प्रेजेंट परफेक्ट को जो है हम पास्ट परफेक्ट में बदल देते हैं और प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस टेंस को प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस टेंस को हम पास्ट परफेक्ट कंटिन्यूअस टेंस में बदल देते हैं और पास्ट परफेक्ट कंटिन्यूअस टेंस का कोई चेंज नहीं होता। ठीक है, तो ये नियम जो है आप लिख लीजिए, ऐसे ही नोट कर लें। अब देख लीजिए यहाँ पर change of modals, modal helping verb होते हैं जैसे शैल, will, मे, मे होता है, कैन होता है, ये होते हैं। तो इनका चेंज शैल और विल का चेंज शुड या वुड में हो जाता है। ठीक है, शुड या वुड में हो जाता है और मे का माइट में हो जाता है, कैन का कुड में हो जाता है। ठीक है, तो इनका चेंज ऐसे हो जाता है। तो ये भी जो है लिख लीजिए। उसके बाद है change in time and place, मतलब कैसे हम टाइम का समय का जो चेंज करते हैं और प्लेस का कैसे स्थान का चेंज करते हैं। तो टुडे दिया है that day में बदल जाता है और टुमारो बदल जाता है द नेक्स्ट डे में, या और उसके बाद जो है यस्टरडे बदल जाता है हमारा द प्रीवियस डे में। ठीक है, या फिर द डे बिफोर में बदल जाए, प्रीवियस डे में बदलो या फिर द डे बिफोर में बदलो। टू नाइट बदलेगा दैट नाइट में और लास्ट बदल जाता है प्रीवियस में, और हेयर का देयर हो जाता है और दिस का दैट हो जाता है, दीज का दोज हो जाता है। ठीक है, अगो का बिफोर हो जाता है और नाउ का देन हो जाता है। ठीक है, इस प्रकार से बदल जाता है। तो ये सब लिख लीजिए। अब यहाँ पर देखिए कुछ एग्जाम्पल दिए गए हैं जिनके सहायता से अब सीखते हैं। अब आपने सीख लिया कैसे चेंज होता है, कैसे प्रोनाउन का चेंज होता है, कैसे जो है टेंस का चेंज होता है और कैसे जो है ये चेंज इन टाइम और प्लेस का होता है। ठीक है, तो यहाँ पर कुछ सेंटेंस दिए गए हैं, तो देखिए इनको। अब देखिए यहाँ पर पहला एग्जाम्पल दिया गया है, she said I can not help you at this time. ठीक है, अब यहाँ पर देखिए कि सेड केवल सेड है तो हम इसे टोल्ड में नहीं बदलेंगे, और प्रोनाउन अगर ये पास्ट में, पहला वाला अगर ये पास्ट में है, ये पास्ट में है तो ये भी पास्ट में होना चाहिए जो रिपोर्ट रिपोर्टेड स्पीच है।
तो ये भी पास्ट में होना चाहिए, ठीक है। तो इसको जब इनडायरेक्ट में बदलेंगे तो ये पास्ट में हो जाएगा। तो सी का सी सेड लिख दिए, फिर दैट लगाए, फिर उसके बाद प्रोनाउन बदला तो इसके पास गया था तो यहाँ सी मिला तो सी ही यहाँ पर उठा के रख दिए, तो सी। उसके बाद कैन not का हो जाता है कुड नॉट, ठीक है, तो यहाँ हो गया कुडंट। और फिर हेल्प लिख दिए, और यहाँ पर देखिए इसका भी चेंज होगा, यू है तो यू हो जा, जाएगा, ऑब्जेक्ट के पास ऑब्जेक्ट है नहीं तो हम अपनी तरफ से आ, आई को मान लिए ऑब्जेक्ट, ठीक है, और तो हम यहाँ पर मी लिख दिए, ठीक है, मी को ऑब्जेक्ट मान लिए तो हम मी लिख दिए, और फिर एट लिखे, फिर दिस टाइम, दिस टाइम का हो जाएगा दैट टाइम, ठीक है, दिस का दैट में बदल जाता है, ठीक है, दिस को दैट में बदलना है। उसके बाद दिया है he said to me I shall come to meet you tomorrow. अब देखिए यहाँ ये पास्ट में है और इसको भी पास्ट में ही लाना है जब इनडायरेक्ट में बदलेंगे, और सेड टू मिल गया है तो हम टोल्ड में बदल दिए, ठीक है, और उसके बाद मी आया, फिर दैट लिखे, फिर शैल या विल का हम जो है जो है चेंज करते हैं तो शुड या फिर वुड में हो जाता है। तो जब कर्ता बदल जाता है तो उसी के अकॉर्डिंग ही हेल्पिंग वर्ब लगाई जाती है। तो यहाँ आई था तो इसलिए शैल था हो गया था, और आई ये ही के पास गया तो ही मिला तो ही ले आए, तो इसलिए हम यहाँ पर शैल ना लगाकर वुड लगाए, ठीक है, शुड ना लगाकर वुड लगाए, तो ही मिला तो ही, उसके बाद वुड और फिर कम टू मीट मी, हाँ यू था तो यहाँ पर यू मी के पास गया था इसके पास, तो यहाँ इसका ही रूप लिख देंगे, ठीक है, तो मी हो गया the next day, the tomorrow का क्या होता है नेक्स्ट डे, डे, ठीक है, द नेक्स्ट डे. उसके बाद ये जितने भी एग्जाम्पल हैं जो है इनको आप जो है नोट कर लें, और हाँ वीडियो का भी बड़ा हो चुका है तो आप जो है इन एग्जाम्पल को देखें और आप जो है बना लेंगे। अगले वीडियो में हम सीखेंगे कि इंट्रोगेटिव सेंटेंस का जो है इनडायरेक्ट कैसे बनाया जाता है। तो ये वीडियो अगर पसंद आया है तो वीडियो को जो लाइक ज़रूर करें और इसे शेयर कर दें दूसरे आपके जो दोस्त हैं उनके पास, ताकि जो है आप वो भी इसका जो है लाभ ले सकें। तो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा आपको वीडियो कैसा लगा। तो यहाँ पर अगले वीडियो में हम सीखेंगे इंट्रोगेटिव सेंटेंस का डायरेक्ट से इनडायरेक्ट कैसे बनाया जाता है। तो इसी साथ वीडियो समाप्त करते हैं। Thanks for watching.